Welcome to study master मैं आपका फ्रेंड जीएस राय। फ्रेंड्स ये हमारा सेकंड पार्ट है इस सीरीज का। इससे पहले एक पार्ट हो चुका है, उसके अंदर हमने सौ क्वेश्चन देखे थे। फ्रेंड्स ये आपको जीके बूस्टर करवा रहा हूँ। अगर आपका कोई भी एग्जाम है जिसके अंदर आपको इंडियन जो है इंडियन जीके के बारे में कोई भी क्वेश्चन आएगा तो इस वीडियो में से आपको मिल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स इसके हम दस लेक्चर्स करेंगे और आपको डेली डेली जो वीडियोस मिलती रहेंगी। अगर आपने पहली वीडियो नहीं देखी तो इस वीडियो के बाद वो फर्स्ट वीडियो जरूर देखें, उसमें आपको काफ़ी क्वेश्चन मिल जाएंगे और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा friends Haryana staff selection commission के लिए जो है जो है अपना crash course शुरू हो चुका है, वो भी आप देख सकते हैं, उसकी वीडियोस भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में दार्जिलिंग स्थित है? तो दार्जिलिंग कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल के अंदर। तेलुगु किस राज्य की राजभाषा है? तो तेलुगु किसकी है? आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश कब बना था? 1953 में। तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है। पहला राज्य जो भाषा के आधार पर जिसकी फॉर्मेशन हुई थी। हॉकी खेल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो हॉकी की हॉकी की टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह खिलाड़ी। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो बांग्लादेश की मुद्रा है टका। चलिए ये बताइए बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। काफी स्टूडेंट्स ने कहा था कि सर ये वीडियो सीरीज अच्छी है, ये आप चलने दीजिए, डेली हमें सौ क्वेश्चन करवाया कीजिए, चाहे पंद्रह मिनट लगे, चाहे बीस मिनट लगे और चाहे लगे दस मिनट, तो ये जरूर करवाएं। मैं आपको ये जो पूरी सीरीज करवाऊंगा इसके अंदर आपको वन थाउजेंड क्वेश्चन करवाए जाएंगे जो जो कि आपके हर एक एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नील नदी के किनारे कौन सी सभ्यता का विकास हुआ था? तो नील नदी के किनारे मिस्र सभ्यता का विकास हुआ था। किस स्थान पर महात्मा बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति किया था? किस स्थान पर महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो गया के अंदर। गया कहाँ पर है? ये बिहार में है, तो ये भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है, बिहार के अंदर है गया, तो ये आप याद रखिए। और उस ट्री का क्या नाम था? बोधि ट्री। प्रसिद्ध नाटक शकुंतला किसने लिखी थी? ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है। शकुंतला किसने लिखी थी? महाकवि कालिदास ने लिखी थी। वहां पर आपको जो है कंफ्यूज करेगा एग्जामिनर, लेकिन आपको पता होना चाहिए शकुंतला किसने लिखी थी? महाकवि कालिदास ने। मैंने आपको कल भी बताया था, आज फिर बता देता हूँ कि फ्रेंड्स क्वेश्चंस को जो आपको लगे कि हाँ ये क्वेश्चन तो मुझे, जैसे मैं आपको यहाँ पर सौ क्वेश्चन करवा रहा हूँ, सौ में से आपको चालीस से पचास क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको पता हो कि ये क्वेश्चन आपको आते हैं, और कई क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आप ऑप्शन देख के भी ठीक कर पाओगे। लेकिन आपको क्या करना है, जो क्वेश्चन आपने पहली बार पढ़ा है उसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। नोट डाउन नहीं कर सकते तो उसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लेकिन अपने पास उसको रखिए ताकि आप एक या दो दिन बाद दोबारा से रिवाइज करें और वो आपको चीज़ें याद रहें। क्योंकि फ्रेंड्स Revision के बिना कभी भी बात नहीं बनेगी। मैंने आपको बहुत बार समझाया कि Revision बहुत जरूरी है।
चलिए यहाँ पर नेक्स्ट देखिए, ज्वार सबसे ऊँचा कब होता है? जब सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के एक और होते हैं। मतलब यहाँ पर जो है सूर्य और चंद्रमा पृथ्वी के एक और होते हैं, ये सूर्य और ये मून, सन मून और ये अर्थ है, एक और होंगे तो क्या होगा? ज्वार सबसे ऊँचा जाएगा, टाइड सबसे ऊँची जाएगी। कौन सा राज्य भारत के वृद्ध प्रायद्वीपीय पठार का भाग नहीं है? तो प्रायद्वीपीय पठार का भाग कौन सा राज्य नहीं है? मध्य प्रदेश नहीं है। मैं आपको ज्योग्राफी का एक अलग से लेक्चर दूँगा जिसमें इंडियन ज्योग्राफी के आपको जितने भी टॉपिक हैं सारे के सारे कवर कराएँगे, चाहे वो टॉप लेक्चर एक घंटे का हो चाहे दो घंटे का, आपको सारी ज्योग्राफी उसके अंदर मैं कवर करवा दूँगा। चलिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पर कौन सी कायांतरित शैल है? तो यहाँ पर कायांतरित शैल कौन सी है? तो वो है संगमरमर। तो संगमरमर जो है कायांतरित है, इसकी काया बदल जाती है। सार्क का पूर्ण रूप क्या है? तो इसको देख लीजिए, सार्क इसको आप इंग्लिश में आसानी से याद रख सकते हैं, South Asian South Asian Association of four regional corporation. तो यहाँ पर फ्रेंड्स एग्जाम में आपको क्या ऑफ में कंफ्यूज करेगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए फोर रीजनल कॉर्पोरेशन है। <clears throat> तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक जैसे ऑप्शन लगेंगे वहाँ पर जाकर आपको, क्योंकि ये तो पता होगा South Asian Association four regional corporation, ये ऑफ नहीं फोर है यहाँ पर, याद रखिए। भारत आने वाले सागरीय मार्ग की खोज किसने की थी? तो भारत में आने वाले सागरीय मार्ग की खोज किसने की थी? वास्को डिगामा ने। सबसे पहले चौदह सौ अठानवे के अंदर वास्को डिगामा भारत पर आए थे पुलिकट लेक के पास। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, स्वेज नहर के खुलने से किन दो महाद्वीपों के बीच का मार्ग छोटा हो गया है? जो स्वेज कनाल है, जिसको स्वेज नहर बोलते हैं, तो वो किन दो महाद्वीपों के बीच में जो मार्ग है वो छोटा हो गया है? यूरोप और यूरोप से एशिया और पूर्वी अफ्रीका। तो इनका जो आपस में जो है डिस्टेंस है वो कम हो गया है स्वेज कनाल के खुलने से, तो याद रख लीजिए। प्रथम विश्व युद्ध कब लड़ा गया था? तो 1914 से लेकर 1918 तक पहला विश्व युद्ध, first world war, world war one लड़ी गई थी 1914 से 1918 के बीच। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट, किसने शासनकाल के दौरान मराठा सत्ता सर्वोच्च शिखर और सत्ता पर थी? तो मराठा सत्ता कब मतलब कि शिखर पर थी? तो आपको पता है बालाजी बाजीराव। तो नाम याद रखिए बालाजी बाजीराव, मराठाओं का बहुत बड़ा राजा था ये। नेक्स्ट देखिए, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? सत्यशोधक समाज की स्थापना महात्मा फुले ने की थी, तो ये आपको याद रखना है। पहले भी कई बार ये क्वेश्चन एसएससी के अंदर आ चुका है और भी कई स्टेट एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। और मैंने कल भी आपको बताया था, आज फिर बता देता हूँ कि फ्रेंड्स आप लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन पढ़ के आप चारों ऑप्शन पढ़ते हैं ए बी सी डी, चलो ये लगा सही, ये लगा दिया, लेकिन जब आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन पढ़ते ही आपने ऑप्शन नहीं देखे, लेकिन आपके माइंड में आंसर आ रहा है और आपको वो आंसर आंसर में मिल जाए तो वही आंसर राइट होगा, ये आप याद रखिए। इसलिए मैं आपको क्वेश्चन इस तरह से करवा रहा हूँ। और दूसरा यहाँ पर टाइम भी कम लगता है क्योंकि ऑप्शन पढ़ने नहीं पड़ते। तो इस तरह से आप इसको याद कीजिए और पूरी वीडियोस को जरूर देखा कीजिए, इससे आपको जरूर बेनिफिट मिलेगा। और जिस दिन आपको वीडियो अच्छी लगने लग जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि इससे हमें भी मोटिवेशन मिल जाए, शेयर कर दीजिए किसी दूसरे का फायदा हो जाए। चलिए, भारत के राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर। और जो बांग्लादेश का राष्ट्रगान है वो किसने लिखा था? वो भी रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था। तो ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है।
नेक्स्ट, भारत का महान ज्येष्ठ व्यक्ति, grand old man of India कौन है? तो ये किस, कौन है इसके नाम से प्रसिद्ध? दादा भाई नौरोजी। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन 12 मार्च 1930 को, सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट 12 मार्च 1930 को स्टार्ट की गई थी, तो ये आपको याद रखना है। किस प्रधानमंत्री ने समाजवाद की विचारधारा को आगे बढ़ाया था? किस प्रधानमंत्री ने समाजवाद की विचारधारा को आगे बढ़ाया था? ऐसे क्वेश्चन में एग्जाम में आ जाते हैं। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने समाजवाद की धारा को आगे बढ़ाया था। भारत के अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से लगे समुद्र तट की लंबाई कितनी है? तो इकसठ सौ किलोमीटर है जो भारत का पूरा तट है, आपको पता है इस साइड से और इस साइड से जो अरब सागर को लगता है और बंगाल की खाड़ी को लगता है, वो टोटल इकसठ सौ किलोमीटर है। याद रखिए यहाँ पर आप। कई बुक्स में ये जो डाटा है वो तिरसठ सौ किलोमीटर है, वो कैसे? चार हजार किलोमीटर प्लस तैंतीस सौ किलोमीटर, तो ये आप याद रख, सॉरी यहाँ पर यहाँ पर तीन हजार किलोमीटर आएगा फ्रेंड्स। तो ये अलग अलग बुक्स में अलग अलग डाटा है, तो वहाँ पर आप देख लीजिए, अगर छः हज़ार से लेकर सात हज़ार के बीच में कोई भी ऑप्शन है तो वो आप लगा सकते हैं, वरना जब ज्योग्राफी करवाऊंगा तो आपको भी सारे डाटा के साथ अच्छे से करवा दिया जाएगा। कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? तो महाबलेश्वर के समीप कृष्णा नदी का उद्गम स्थल है। पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है? तो पृथ्वी एक घंटे के अंदर पंद्रह डिग्री देशांतर घूम लेती है। एक घंटे में वन आवर में कितने डिग्री देशांतर, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आगे भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, काफी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए इसको आप। चंद्र ग्रहण कब होता है? जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है। यहाँ पर सन है, यहाँ पर ये जो अर्थ है और ये मून है, तो जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच में आ जाती है तो क्या हो जाता है? चंद्र ग्रहण। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, ब्रिटिश शासन द्वारा किन संस्थान स्थानों के बीच प्रथम रेलवे लाइन की शुरुआत की गई थी? मुंबई से ठाणे के बीच में प्रथम रेलवे लाइन की शुरुआत की गई थी। अब क्वेश्चन ये होता है कि ये शुरुआत कब की गई थी, तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आप लोग कहीं से सर्च करके, मैं आपको बता दूंगा, लेकिन फिर आप चीजें याद रखें, याद नहीं रखेंगे क्योंकि मैं सब कुछ बोलता जा रहा हूँ और आप लोग सुनते जा रहे हैं और आगे निकालते जा रहे हैं। अगर आपको इसका आंसर आता है तो फटाफट से नीचे कमेंट कर दीजिए, नहीं पता तो फटाफट से इधर उधर सर्च करके नीचे कमेंट कर दीजिए, क्योंकि इससे क्या होगा आपको भी नॉलेज बढ़ जाएगी और जो दूसरा कोई वीडियो देख रहा है उसको नहीं पता तो आपको कमेंट पढ़ के सीख जाएगा। भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है? कौन सा है राष्ट्रीय पशु? बाघ, जिसको कि एशियन टाइगर बोलते हैं। भारतीय वायुसेना में कमीशन अधिकारी का सबसे छोटा पद कौन सा होता है? कमीशन अधिकारी का सबसे छोटा पद पायलट ऑफिसर, तो ये कमीशन अधिकारी होता है, ये नाम याद रखिए आप पोस्ट का। युद्ध में साहस और पराक्रम वाला भारत का सर्वोच्च सैनिक अलंकरण, सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन सा है? परमवीर चक्र। तो ये क्या है? युद्ध के अंदर अच्छी ब्रेवरी दिखाने वालों को परमवीर चक्र दिया जाता है।
विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, ये आपको याद रखना है। टोटल कितने महाद्वीप हैं? सात कॉन्टिनेंट है टोटल। ऋतुएँ किन कारणों से होती हैं? तो जो ऋतुएँ आपको पता है, जो आपकी ऋतु बदलती है, ये किस कारणों से होती है? जब सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का परिक्रमण होता है। यहाँ सूर्य है, इसके चारों ओर जो अर्थ रोटेट कर रही है और अर्थ अपनी कक्ष पर भी रोटेट कर रही है, तो इस वजह से जो है पृथ्वी अपनी कक्षा पर रोटेट कर रही है, इस वजह से डे एंड नाइट, दिन और रात होते हैं। और जिसके चारों ओर घूम रही है उस वजह से क्या होता है, समर विंटर, तो इसकी वजह से होते हैं। तो ये आप याद रखिए। सबसे दूर वायुमंडल परत किस नाम से विदित होती है? तो जो पृथ्वी के अंदर ये जो यहाँ पर अर्थ है, इसके ये जो अर्थ के चारों ओर जो है वायुमंडल है, तो इसकी जो सबसे लास्ट परत है उसका क्या नाम है? बहिर्मंडल। बहिर्मंडल याद रखिए आप लोग, एक्सोस्फीयर। डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किससे है? डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किससे है? फुटबॉल से है। अल्लाह राखा किस वाद्य यंत्र के मशहूर वाद्य यंत्र थे? तो अल्लाह राखा किससे रिलेटेड थे? अल्लाह राखा यहाँ पर तबादला नहीं आएगा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो तबला आएगा, ये याद रखिए, तबला से रिलेटेड थे अल्लाह राखा। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार आया हुआ, N number of times, number of times question ये एग्जाम में पूछा गया, तो आप भी इसको याद रखिए। वह मुगल बादशाह जिसने पंद्रह साल मुगल बादशाह था वो था हुमायूं। ऐसे क्वेश्चन फ्रेंड्स आ जाते हैं जो हम क्या करते हैं इन बिटवीन द लाइंस, ये किसी लाइन में लिखा होगा लेकिन आप छोड़ देते हैं कि ऐसा क्वेश्चन कहाँ आएगा, आप याद नहीं रखते या आपको ये लाइन याद ही नहीं आती एग्जाम में। तो आपको पता होना चाहिए पंद्रह वर्ष निर्वासित होकर किस मुगल बादशाह ने गुजारे थे, हुमायूं ने गुजारे थे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा की जितनी भी बैठकें होती हैं उनकी अध्यक्षता करता है, करता है लोकसभा का स्पीकर करता है। किस गुफा में त्रिमूर्ति ब्रह्मा विष्णु और महेश के मुखमंडल की मूर्ति स्थित है? तो कौन सी गुफा है जहां पर त्रिमूर्ति स्थित है? तो वह है एलिफेंटा। एलिफेंटा कहाँ पर है आप मुझे बताइए, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, उत्तराखंड में या फिर Haryana के अंदर? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए एलिफेंटा केव्स कहाँ पर आई है। लक्षद्वीप की राजधानी कौन सी है? कवरत्ती। महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा की प्रकार है। महाराष्ट्र में कौन सी मिट्टी मिलती है? महाराष्ट्र में काली मिट्टी मिलती है। काली मिट्टी किसके लिए लाभदायक है? काली मिट्टी कपास की खेती के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है, तो ये आपको याद रखना है। प्रसिद्ध शिलो किरण शिलोत्कीर्ण पत्थर काटकर बनाया गया कैलाश मंदिर कहाँ स्थित है? तो जो कैलाश मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? वो एलोरा के अंदर है। तो एलोरा की गुफाएं भी कहाँ है फ्रेंड्स? एलोरा एंड अजंता गुफाएं एक मिनट करके बताइए कहाँ पर है। हरित क्रांति का क्या अर्थ है? कृषि की आधुनिक विधियों के प्रयोग द्वारा प्रति एकड़ फसल की उपज को बढ़ाना क्या कहलाता है? हरित क्रांति, जिसको कि ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं। चलिए ये बताइए फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किन्हें कहा जाता है? ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन।
तो कोई डॉक्टर हैं, कौन से डॉक्टर हैं बताइए नीचे कमेंट करके। भूरक्षण को नियंत्रित किया जा सकता है। फ्रेंड्स, आप लोग सोच रहे होंगे कि सर कमेंट करने के लिए क्यों बोलते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो जो नेक्स्ट वीडियोस में लेके आऊँगा, नेक्स्ट वीडियो के अंदर इन सभी क्वेश्चन का आंसर मैं आपको खुद दूंगा। तो अगर आपको पता है तो कमेंट कर दीजिए, नहीं पता तो नेक्स्ट वीडियो देख लीजिए, सभी के आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। भूरक्षण को नियंत्रित किया जा सकता है सीढ़ीदार टीला बनाकर, बांध बनाकर या फिर वृक्षारोपण द्वारा। तो भूरक्षण को नियंत्रित किया जाता है इस तरह से। जम्मू अंतर्गत आता है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जम्मू और कश्मीर का रेलपथ किस railway जोन के अंतर्गत आता है? तो ये उत्तरी railway के अंदर, नॉर्दर्न railway के अंदर जाता है ये। भारत के किस राज्य में कन्नड़ भाषा बोली जाती है? तो ये कन्नड़ भाषा कर्नाटक के अंदर बोली जाती है, याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। संघ शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कौन सी है? तो अंडमान और निकोद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कौन सी है? सबसे बड़ी यूटी कौन सी है? तो सबसे बड़ी यूटी है अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह, सबसे बड़ी यूटी है। तो ये आपको याद रखना है। 6528 वर्ग किलोमीटर अप्रोक्सीमेट इसका जो है एरिया है, तो ये आपको याद रखना है, सबसे बड़ी यूटी। विख्यात महाकाव्य महाभारत के रचयिता कौन है? तो वेद व्यास है, ये आप सभी को पता होगा। गीतांजलि किसके, गीतांजलि के कवि कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर। तो गीतांजलि के लिए रविंद्रनाथ टैगोर जी को कौन सा पुरस्कार दिया गया था बताइए, कौन सा मेडल दिया गया था बताइए यहाँ पर। गीतांजलि के लिए रविंद्रनाथ को कोई मेडल पुरस्कार कौन सा दिया गया था, नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। किन दो स्थानों के बीच हिमसागर एक्सप्रेस चलती है? तो हिमसागर एक्सप्रेस कहाँ चलती है? जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी। जनरल किस सेना का एक अधिकारी पद होता है? तो जनरल जो है थल सेना का अधिकारी पद होता है ये। भारत के किस राज्य में पवित्र तीर्थ स्थल अमरनाथ स्थित है? अमरनाथ कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में अमरनाथ की यात्रा होती है, तो वहां पर जो आतंकवादी अटैक करते हैं, तो इससे आप याद रखिए अमरनाथ कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। वहां पर सबसे ज्यादा बर्फ पड़ती है और बर्फ का शिवलिंग वहां पर बन जाता है। विख्यात पर्यटन स्थल है तो गुलमर्ग कहाँ पर है? ये कश्मीर के अंदर है, याद रखिए। वहां पर आपको ऑप्शन में जम्मू भी मिलेगा, लेकिन आपको याद रखना है कश्मीर। रेल पथ के नैनो गेज की चौड़ाई कितनी होती है? यहाँ पर नैरो, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर नैरो गेज है, नैरो गेज, एक वाइड गेज जिसको भी वाइड या ब्रॉड गेज बोलते हैं, एक नैरो गेज होता है। तो इसकी दो फीट सिक्स इंच इसकी चौड़ाई होती है। किस देश को उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है? तो जापान को उगते हुए सूरज की भूमि कहा जाता है। कौन सा शहर मध्य प्रदेश की राजधानी है? भोपाल, बहुत अच्छे से आप लोगों को पता ही है। किस राज्य में मलयालम भाषा बोली जाती है? तो मलयालम कहाँ पर बोली जाती है? केरल। और कन्नड़ कहाँ की भाषा है? मैंने अभी आपको बताया है कन्नड़ कहाँ की भाषा, बताइए किस राज्य की है, मैंने अभी ऊपर आपको बताया है। देखता हूँ आप कितने ध्यान से वीडियो को सुन रहे हैं। चंडीगढ़ का रॉक गार्डन शैल उद्यान किसने बनाया था? तो नेक चंद ने बनाया था, याद रखिए। यहाँ पर नेक चंद्र नहीं है फ्रेंड्स, यहाँ पर नेक चंद है। रॉक गार्डन था नेक चंद ने।
तो पूरा जो है रॉक्स का बना हुआ है, पत्थर के मतलब जो भी वेस्ट पत्थर, ऐसा नहीं कि कोई अच्छा पत्थर लेके बनाया गया, सारा वेस्ट पत्थर था, वो पत्थर का बना हुआ रॉक गार्डन। जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है? तो जम्मू तवी नदी के किनारे स्थित है। तो आप ऐसा याद रख सकते हैं, एक ट्रेन है जम्मू तवी, तो जम्मू किस नदी के किनारे स्थित है? तवी के नदी के किनारे। कौन सा शहर अफगानिस्तान की राजधानी है? तो काबुल अफगानिस्तान की राजधानी है। इस पर एक मूवी बनी है काबुल एक्सप्रेस, काफी अच्छी मूवी है, अगर किसी को कुछ सीखना है तो उस मूवी से सीख सकता है। मतलब वहाँ की कंडीशन कैसी है, वहाँ पे लोग किस तरह से जा रहे हैं, वो क्या रोल है वहाँ पर, यूएसए का क्या रोल है, वो सारी चीज़ उस मूवी के अंदर दिखाई गई है। कौन सा शहर जापान की राजधानी है? तो टोक्यो जापान की राजधानी है, आप लोगों को पता ही है। किस देश में सूची स्तंभ पिरामिड पाए जा पाए गए हैं? तो मिस्र में जो है पिरामिड पाए गए हैं। किस जानवर को रेगिस्तान का जहाज का जहाज कहा जाता है? किस वर्ष में महात्मा गांधी का जन्म हुआ था? तो 1869 में महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था। रेल पथ के मीटर गेज की चौड़ाई होती है, कितनी होती है? एक मीटर। तो जो मीटर गेज होता है चौड़ाई एक मीटर है। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा देश कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो रशिया है विश्व का सबसे बड़ा देश। और भारत जो है सातवें नंबर पे है, ये भी याद रखिए। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो ये भी एशिया। लंबा पशु कौन सा है विश्व का? जिराफ। सबसे ऊंचा पर्वत कौन सा है? माउंट एवरेस्ट, 8848 मीटर जिसकी ऊंचाई है। अब ये क्वेश्चन आ सकता है कि माउंट एवरेस्ट कहाँ पर है? वहां पर आपको दे सकता है वो भूटान, नेपाल, भारत या फिर चीन। तो आपको पता होना चाहिए कि नेपाल के अंदर है माउंट एवरेस्ट। कंफ्यूज नहीं होना कि माउंट एवरेस्ट भारत के अंदर है, वहां उसका राइट आंसर है नेपाल। हाँ, भारत के अंदर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? के टू, जिसका नाम है गॉडविन ऑस्टिन। भारतीय गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? Doctor Rajendra Prasad. Mount Everest पर चढ़ने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो ये नाम जरूर याद रखिए, तेनजिंग नोर्गे। तेनजिंग नोर्गे या नोर्गे, जो भी इसको आप प्रोनाउंस कर सकते हैं। कारगिल कस्बा किस राज्य में है? कार, कारगिल कहाँ पर है? जम्मू एंड कश्मीर में। पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त कौन सा है? भूमध्य रेखा, जो पृथ्वी पर सबसे बड़ा वृत्त है ये भूमध्य रेखा, जिसको इक्वेटर, इक्वेटर लाइन बोलते हैं, ये सबसे बड़ा वृत्त है। किस भारतीय नेता को भारत का लौह पुरुष कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। अभी गुजरात के अंदर इसकी बहुत बड़ी मूर्ति लगाई गई है। उनको भारत का लौह पुरुष क्यों कहा जाता है? क्योंकि उन्होंने सभी स्टेट्स को, भारत की सभी स्टेट्स को, प्रिंसली स्टेट्स को भारत को भारत का लौह पुरुष कहा जाता है। कन्याकुमारी में रॉक मेमोरियल को किसकी स्मृति में समर्पित किया गया है? तो कन्याकुमारी में रॉक मेमोरियल जो शैल स्मारक है उसको स्वामी विवेकानंद की मूर्ति समर्पित की गई है।
माओ से तुंग। माओ से तुंग कहाँ से संबंधित है? किस राज्य, किस देश से संबंधित है? ये चीन से संबंधित है, याद रखिए। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग किस शहर में स्थित है? तो जलियांवाला बाग अमृतसर में स्थित है, ये भी आपको याद रखना है। जनरल डायर ने वहां पर जो गोलियां चलवा दी थी, बहुत सारे बेकसूर लोग मारे गए थे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री जी ने, जो कि भारत के प्राइम मिनिस्टर थे, जिनकी तजाकिस्तान के अंदर मौत हो गई थी दिल का दौरा पड़ने से। नेक्स्ट देखिए, प्रसिद्ध उदाहरण सरकार जनता की, जनता द्वारा जनता के लिए किसने दिया था? तो ये नारा किसने दिया था? सरकार जनता की, जनता द्वारा या जनता के लिए, ये दिया था अब्राहम लिंकन जी ने। नेक्स्ट देखिए, बोध गया किस धर्म से संबंधित है? बोध गया जो है वो बौद्ध सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? गुरु नानक देव जी। इनके ऊपर भी मूवी बनी है नानक शाह फकीर, तो वो भी आप देख सकते हैं, काफी अच्छी मूवी है, सारी चीजें आपको वहां पर जो मिलेंगी। फ्रेंड्स मूवीज में क्या होता है मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, कई बार अपने एक लेक्चर में तीन चार मूवीज के नाम बता दिए, हम कौन कौन सी मूवी देखें। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं कि स्पेशल जाके मूवी वीडियो को बंद करो और मूवी देखने लग जाओ, नहीं, कभी फ्री बैठे हो मूवीज को नोट कर लिया करो। जिन नानक शाह फकीर से आपको जितनी भी चीजें हैं गुरु नानक देव जी के बारे में सारी जानने को मिल जाएंगी उनके बारे में, क्योंकि वो सिर्फ सिखों के गुरु नहीं थे, उन्होंने हिंदू धर्म को बहुत सारी चीजें दी, उन्होंने मुस्लिम धर्म को बहुत सारी चीजें दी, मुस्लिम धर्म वाले लोग भी गुरु नानक देव जी को पूछते हैं, तो काफी चीजें उनसे, उनकी टीचिंग्स अभी भी चल रही हैं। उनकी जयंती मनाई गई थी, उनका हैप्पी बर्थडे मनाया गया था, गुरुपर्व मनाया गया था, तो उसके बारे में थोड़ा सा ध्यान से पढ़ लीजिए, क्वेश्चन आने के काफी चांसेस हैं। और मूवीज इसलिए बोलता हूँ कि जब कभी फ्री हो तो थोड़ा सा देख लिया करो, अब आपको माइंड भी फ्रेश करना है और कुछ सीखना भी है, तो इसलिए सीख लिया करो। और फ्रेंड्स स्पीड के बारे में बता दीजिए कि मैं थोड़ा तेज बोलता हूँ या फिर थोड़ा स्लो करवाऊँ या और तेज करवाऊँ, जो भी आपको लगता है मुझे बता दीजिए नीचे कमेंट करके। वैसे तो यूट्यूब ने आपको ऑप्शन दे रखा है कि आप लोग खुद अपनी मर्जी से स्पीड डिसाइड कर सकते हैं, कम या ज़्यादा, लेकिन फिर भी आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर भारत में सबसे पहली रेलगाड़ी कब चली थी? सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन। अब आप ये बता दीजिए कि कहाँ से कहाँ तक चली थी, मैंने आपको ऊपर ही बताया था। भारत में सबसे लंबी सड़क कौन सी है? जीटी रोड, जिसको कि ग्रैंड ट्रंक रोड बोलते हैं, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाए जाते हैं या कंट्रोल किए जाते हैं, इनका रखरखाव सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। GT road, grand trunk road. सबसे पहले जीटी रोड किसने शुरू किया था? मैंने फर्स्ट वीडियो के अंदर अच्छे से बताया हुआ है, नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, देख लेना जाकर। भारत सर्वाधिक शिक्षित राज्य है भारत का, तो केरल है, वहां पर जो 94% शिक्षा दी गई है लोगों को। चाचा जी के नाम से कौन जाने जाते हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू चाचा जी के नाम से जाने जाते हैं। भारत का कौन सा शहर गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है? तो जयपुर जो है गुलाबी नगरी के नाम से जाना जाता है। और अगर कभी क्वेश्चन आ जाए कि Haryana का कौन सा शहर पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है, तो वो है फतेहाबाद। फतेहाबाद एक डिस्ट्रिक्ट है जो कि पिंक सिटी के नाम से जानी जाती है, तो ये आप याद रखिए। इनकलाब जिंदाबाद का नारा सर्वप्रथम किसने दिया था? तो सरदार भगत सिंह जी ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। भारत का सर्वोच्च पुरस्कार कौन सा है? तो भारत रत्न भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। भारत के संविधान को बनाने के लिए गठित संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि भारत के पहले प्रेसिडेंट थे।
भारतीय फ़िल्म अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा किस राज्य से संबंधित हैं? तो वो बिहार से संबंधित हैं तो बिहार वालों को गर्व होना चाहिए और अच्छी चीज़ें सीखने को मिल रही है आपको, वीडियोस ज़रूर देखनी चाहिए पूरी। किस स्थान पर तेल रिफाइनरी कारखाना है? तो बरौनी के अंदर ये तेल रिफाइनरी कारखाना है। और अगर Haryana में पूछा जाए किस जगह पर है तो Haryana में आपको पता होना चाहिए करनाल और पानीपत, दो जगह पर ये जो है तेल रिफाइनरी कारखाना है, तो और पानीपत। तो अब कहीं किसी का माइंड में होगा कि सर आप Haryana के बारे में क्यों बता रहे हो, क्योंकि Haryana के अंदर भी जो एच एस एस सी के एग्जाम्स आने वाले हैं उनमें क्वेश्चन आ सकता है। ये भी क्वेश्चन आपके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है और आपको मैं जो Haryana का भी बीच बीच में बताता रहता हूँ। किसके नेतृत्व में सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी? जॉर्ज वॉशिंगटन के नेतृत्व में सत्रह सौ छिहत्तर में अमेरिका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। तो याद रखिए अंग्रेजों ने सभी लोगों को अपना गुलाम बनाया था, तो अमेरिका भी पहले गुलाम था, लेकिन हमसे वो सौ साल पहले ही आज़ाद हो गया था। राजस्थान में किस तरह के पेड़ों में पत्तियाँ पाई जाती हैं? वहां पर छोटी पत्तियाँ पाई जाती हैं। अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित है किससे? अंजू बॉबी एथलेटिक्स है। कौन सी रेखा विषुवत रेखा के समांतर है? तो अक्षांश जो है, अक्षांश रेखा विषुवत रेखा के बिल्कुल समांतर है। किस स्थान पर सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह स्थित है? सिंधु घाटी सभ्यता की बंदरगाह कहाँ पर है? लोथल। लोथल कहाँ पर है? ये राजस्थान के अंदर, सॉरी लोथल गुजरात में है, याद रखिए गुजरात के अंदर है, वहां पर जो है बंदरगाह है। पूर्वोत्तर राज्य में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश सबसे बड़ा राज्य है, जरूर याद रखिए यहाँ पर। चीन असम की किस दिशा में स्थित है? चीन जो है असम के नॉर्थ में है, तो यहाँ पर अर्थ, यहाँ पर जो हमारा असम है तो चीन उसके ऊपर नॉर्थ में है, याद रखिए। ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये इस तरह से होते हैं, ईस्ट वेस्ट और ये नॉर्थ और ये साउथ, तो चीन ऊपरली साइड है, याद रखिए नॉर्थ में। मध्य प्रदेश अलावा भारत का कौन सा राज्य सात राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है? तो असम जो है भारत का राज्य जो सात राज्यों की सीमा को टच करता है असम, तो याद रखिए। मध्य प्रदेश तो करता ही करता है, उसके अलावा असम है। कंचनजंगा पर्वत शिखर भारत में कहाँ स्थित है? कंचनजंगा याद रखिए वो सिक्किम के अंदर है। सूर्य से सबसे नजदीक कौन सा ग्रह है? तो वो है बुध। तो ये आपको याद रखना है। मैंने फर्स्ट पार्ट के अंदर भी हंड्रेड क्वेश्चन करवाए थे और जो है इस पार्ट के अंदर भी आपको हंड्रेड क्वेश्चन करवा रहा हूँ। नेक्स्ट पार्ट में भी हंड्रेड करवा दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि सर नेक्स्ट पार्ट में टू हंड्रेड करवा दीजिए कि एक घंटे का वीडियो हम देख लेंगे, तो मैं आपको एक घंटे का वीडियो भी प्रोवाइड करा दूंगा। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ लाइक कर दीजिए, नीचे कमेंट करके बता दीजिए कोई चेंजेस चाहते हो और कोई भी सुझाव देना चाहते हो तो दे सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि जब भी कोई वीडियो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चलिए friends, thank you so much, take care, bye bye, God bless you. और अगर आपको इसकी PDF चाहिए तो आप हमारे जो Telegram Channel से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे जो है ऑफिशियल वेबसाइट है स्टडी से जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you. Hello friends, welcome to study master. मैं हूं आपका फ्रेंड जीएस राय। फ्रेंड्स, ये हमारा थर्ड पार्ट है जीके बूस्टर के अंदर। इससे पहले हम दो पार्ट देख चुके हैं। हर एक पार्ट के अंदर पहले पार्ट में सौ क्वेश्चन थे, दूसरे पार्ट में भी सौ क्वेश्चन थे, अब तीसरे पार्ट में भी सौ क्वेश्चन करवाए जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको वन थाउजेंड इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चन करवाए जाएंगे। अगर आपको ये वन थाउजेंड क्वेश्चन आते हैं तो आप आसानी से मान लीजिए पच्चीस में से 22 क्वेश्चन तो आसानी से कर पाएंगे। और कुछ स्टूडेंट ने कहा था कि सर ये क्वेश्चन अभी नहीं आते हैं, ऐसा नहीं है, ये क्वेश्चन जरूर आते हैं, इन्हीं ही क्वेश्चन में से आगे क्वेश्चन बनते हैं। दूसरा जो कुछ अलग तरह के क्वेश्चन आते हैं वो होते हैं करंट अफेयर के, जैसे कि करंट अफेयर में से कौन से क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे कि ज्योग्राफी में कुछ करंट अफेयर क्वेश्चन हो जाएगा वो आपको मिल सकता है, या फिर इकोनॉमी का क्वेश्चन जो करंट अफेयर से रिलेटेड हो आपको मिल सकता है। और बाकी क्वेश्चन यही रहेंगे, ऑलवेज आपको ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा काम आएंगे, चाहे वो कोई भी एग्जाम है, चाहे वो एसएससी का एग्जाम है, चाहे वो किसी State PCS का एग्जाम है, या फिर कोई भी State का एग्जाम है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो भगवान बुद्ध को बोध गया बिहार में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद जी ने। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो गुरमुखी पंजाबी भाषा की लिपि है। बहुत बार ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो ये आप ध्यान रखिए। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वहां पर जाकर आपको कंफ्यूजन हो सकती है। तो मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? वो है कन्याकुमारी, जो कि तमिलनाडु में है। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की, भारत का दक्षिणतम किनारा कौन सा है, तो वो अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह है। तो ये आपको याद रखना है। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो अरुणाचल प्रदेश के अंदर सबसे पहले सूर्य निकलता है, याद रखिए। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इंसुलिन का प्रयोग जो है, प्रयोग मधुमेह, जिसको कि शुगर बोलते हैं, शुगर में इंसुलिन का प्रयोग होता है। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो बिहू असम का प्रसिद्ध त्योहार है। अगर इससे रिलेटेड कुछ और दो तीन क्वेश्चन आ जाएं तो आप, अगर आपको एक भी ऑप्शन पता है कि हाँ बिहू असम का त्योहार है, तो आप बाकी क्वेश्चन भी कर सकते हैं मैच द फॉलोइंग टाइप में। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो आंवले के अंदर कौन सा विटामिन होता है? Vitamin C. चलिए ये बताइए कि धूप से कौन सी कौन सा विटामिन मिलता है? धूप से कौन सा विटामिन मिलता है? नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो चीन के अंदर सबसे पहले कागज का आविष्कार हुआ था। और कोई आपसे पूछे कि सबसे पहली बुक कहां पर छपी थी, तो वो भी चाइना के अंदर छपी थी, तो ये भी आपको याद रखना है। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो उनका नाम था सिद्धार्थ। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, ये भी याद रखिए आप। पोंगल किस राज्य का त्योहार है? तो पोंगल तमिलनाडु का त्योहार है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात की एश्योरेंस देता हूं कि अगर आप ये 1000 क्वेश्चन अच्छी तरह पढ़ लेते हैं और याद कर लेते हैं, अगर आपको ये 1000 क्वेश्चन याद हो जाते हैं तो आपको कोई भी एग्जाम है उसमें आपको जो है General Studies में कभी मार नहीं खाओगे। हाँ, अगर मैथ्स इंग्लिश आ रहे हैं तो वो अलग चीज़ें हैं, लेकिन जीएस में, जिसको कि जीके बोलते हैं, इसमें आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी।
गिद्दा और भंगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो गिद्दा और भंगड़ा पंजाब के लोक नृत्य हैं। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया है? तो जॉन लोगी बेरड ने टेलीविज़न का आविष्कार किया है। ये क्वेश्चन पहले आया हुआ है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर करवा रहा हूँ। भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? रजिया सुल्ताना भारत की पहली महिला शासिका थी। चलिए, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि रजिया सुल्ताना के पिताजी का क्या नाम था। आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए कि रजिया सुल्ताना किसकी बेटी थी और इनका मकबरा कहाँ पर है? के अंदर इनका मकबरा है। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो मछली गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। जिस तरह से ह्यूमन बीइंग जो इंसान है वो फेफड़ों की सहायता से सांस लेते हैं, मछली जो है गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह जी ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ हुआ था? 1919 ईस्वी में अमृतसर के अंदर 13 अप्रैल 1919। तो ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए, डेट भी याद रखिए, अमृतसर में। उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो 1939 में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस जी ने फॉरवर्ड। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? लाला लाजपत राय जी को पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है। सॉन्डर्स की हत्या किसने की थी? तो सॉन्डर्स की हत्या भगत सिंह ने की थी। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना नाम आपको याद भी होगा, मंगल पांडे ने सबसे पहले अपना जो है बलिदान दिया था। <clears throat> इनको फांसी की सजा हुई थी। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो सरोजिनी नायडू भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली महिला कौन कौन सी है? तो संतोष यादव जी, नाम याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो राजा राम मोहन राय जी के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो उनका मूल नाम था मूल शंकर। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम था मूल शंकर। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? बैक टू वेदास का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती जी ने। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। वास्को डी गामा भारत कब आया था? लास्ट वीडियो में मैंने बताया था 1498 ईस्वी के अंदर। अब ये बताइए किस पोर्ट पर आया था, वो किस पोर्ट पर उतरा था? लास्ट वीडियो के अंदर ये डिस्कस हुआ है। <clears throat> वास्को डी गामा रहने वाला था, वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल जयपुर में स्थित है। सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक देव जी को सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है और गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। सिखों का प्रमुख त्योहार कौन सा है? बैसाखी।
लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार पटेल को लौह पुरुष कहा जाता है। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस जी को। तो ये क्वेश्चन इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी ना किसी एग्जाम में क्वेश्चन इनमें से आपको डायरेक्ट मिलेंगे और आपको क्वेश्चन पढ़ते ही आपके माइंड में उनका आंसर क्लिक करना चाहिए। और अगर आपको उनकी PDF चाहिए तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको उनका फर्स्ट और सेकंड पार्ट देखना है तो नीचे एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है, वहां पर जाकर आप इसका जो है फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट देख सकते हैं, या फिर नीचे लिंक दिए गए वहां से जाकर आप इनके जो है रिमेनिंग पार्ट्स भी देख सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए भी लिंक नीचे दिया गया है। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो उनको बोलते हैं विजय घाट। महाभारत के रचयिता कौन है? महर्षि वेदव्यास। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? चाणक्य, या उनको कौटिल्य भी बोलते हैं, दोनों एक ही बंदे के नाम है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। और इसके साथ जय जवान जय किसान और जय विज्ञान का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था अटल बिहारी वाजपेयी जी ने। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन, कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो ये नाम जरूर याद रखना आपको, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बाद में जाके भारत के पहले प्रेसिडेंट बने, पहले राष्ट्रपति बने। नेक्स्ट, विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? विश्व रेड क्रॉस दिवस तो 8 मई को मनाया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूर्योदय का देश किस, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो जापान को सूर्योदय का देश माना जाता है, उसके नाम से प्रसिद्ध है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। और रेड क्रॉस जो है, रेड क्रॉस दिवस, विश्व रेड क्रॉस दिवस 8 मई को। तो आपको ये दोनों चीजें एक जगह नोट कर लेनी है, 8 मई और 8 मार्च, कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। बस 2-3 बार रिवाइज कर लीजिए, 2-3 बार इसको पढ़ लीजिए मॉर्निंग में उठ के, तो आपको ये याद रहेंगी चीजें। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो गोवा सबसे छोटा राज्य है। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? तो ओणम केरल का प्रसिद्ध त्योहार है। चलिए ये बताइए, बिहू किस राज्य का त्योहार है? बिहू नीचे कमेंट करके बताइए, मैंने अभी इस वीडियो में पहले बताया आपको। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? 1911 में दिल्ली भारत की राजधानी बनी थी। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? शुक्र जो है सबसे चमकीला ग्रह है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीवन कौन सा है? गंगा डॉल्फिन, जिसको गैंजेस डॉल्फिन बोलते हैं। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम, मैंगो। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? कमल। अब ये तो आपको वैसे पता है कि कमल जो भारत का राष्ट्रीय फूल हो चुका है। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? बरगद। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में कितना अनुपात है? थ्री रेशियो टू, मतलब ऐसे लेंथ में 3 और इस तरह से ब्रेड्थ में 2।
थ्री रेशियो टू याद रखिए। भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा था? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। भारत का राष्ट्र गीत कौन सा है? वंदे मातरम। ये किसने लिखा था? ये लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? नेताजी सुभाष चंद्र जी ने महात्मा गांधी को सबसे पहले राष्ट्रपिता कहा था। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? शंख संवत हमारा राष्ट्रीय पंचांग है। राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी है? बावन सेकेंड। रेडियो एक्टिविटा की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिविटा की खोज किसने की थी? हेनरी बेकरल ने। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन कर लीजिए कहीं पर भी। पेस मेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? पेस मेकर का फ्रेंड्स जो संबंध है वो हार्ट से है, हृदय से है। इसको जो है कृत्रिम पंपिंग के लिए यूज किया जाता है। मानव शरीर की किस ग्रंथि को master ग्रंथि कहा जाता है? Master ग्रंथि बोलते हैं पीयूष ग्रंथि, जिसको कि पीयूष ग्लैंड बोलते हैं, पीयूष ग्रंथि। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? कार्बन का तो हीरा जो सबसे शुद्ध रूप है कार्बन का, याद रखिए। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? एक्सरे का आविष्कार रॉन्टन ने किया था, रॉन्टजन ने किया था। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तो सबसे पहले तांबा का प्रयोग किया गया था। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखाई पड़ता है? तो उसको ब्लैक कलर का आकाश दिखाई देता है। हमें जो है आकाश ब्लू कलर का क्यों दिखाई देता है? वो ड्यू टू रिफ्रैक्शन के कारण हमें दिखाई देता है। अदरवाइज अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश काला दिखाई देता है। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने। <clears throat> दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? राजघाट। भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी? बंबई, वर्तमान मुंबई से थाने तक पहली रेल चलाई गई थी। भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई थी? कोलकाता के अंदर। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? अठारह सौ तिरपन में। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? Squadron leader Rakesh Sharma. Squadron leader Rakesh Sharma 1984 में अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में उतरे थे। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? श्रीमती सुचेता कृपलानी। Haryana के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। तो ये आपको सारी चीजें याद होनी चाहिए। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। तो ये पूरा याद रखना है, 24 अक्टूबर 1945 में। चलिए हेडक्वार्टर बताइए कहाँ पर है यूनाइटेड नेशन का। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है। ये नेक्स्ट में इसका आंसर मिलेगा आपको, न्यूयॉर्क है मुख्यालय। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? त्रिगवेली। त्रिगवेली थे पहले महासचिव संयुक्त राष्ट्र के। <clears throat> नाउ एट प्रेजेंट टाइम, अभी प्रेजेंट टाइम पे संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश सदस्य हैं? तो एक सौ तिरानवे देश अभी सदस्य हैं। और नेक्स्ट है संयुक्त राष्ट्र संघ परिषद सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य होते हैं? तो पंद्रह होते हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के। उसमें से पांच परमानेंट होते हैं और टेन जो है नॉन परमानेंट होते हैं, वो बदलते रहते हैं। पांच परमानेंट हैं, वो मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था पांच परमानेंट कौन कौन से हैं। चलिए किसी को याद है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।
संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश स्थायी सदस्य हैं? तो पाँच स्थायी हैं, मैंने भी आपको बताया था, स्थायी सदस्य हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? द हेग, हॉलैंड में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है, International Court of Justice ICJ. Next देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? <clears throat> तो अभी ये चेंज हो चुके हैं, ये बान की मून पहले थे, याद रखिए अभी। संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी ने, जो जिन्होंने सबसे पहले यूनाइटेड नेशन में हिंदी के अंदर भाषण दिया था। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? जो दस सदस्य होते हैं अस्थायी सदस्य, वो दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवेवां सदस्य कौन सा देश बना था? दक्षिण सूडान। किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? अगर विटामिन के हो तो आपकी कभी भी ब्लड क्लोटिंग नहीं होती। आपने कभी देखा होगा चोट लग जाए तो हम उसको क्या कर देते हैं, ऊपर से पकड़ लेते हैं, तो क्या होता है वो खून वहां पर जम जाता है। तो वो विटामिन के की वजह से हमारा खून जो है उसके थक्के बन जाते हैं और जम जाता है। लेकिन अगर विटामिन के की कमी है तो खून का रिसाव बंद नहीं होता। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? फोर्टीन ऑफ सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, आर्टिकल 343। ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले एकमात्र भारतीय कौन है? अभिनव बिंद्रा, जिन्होंने शूटिंग के अंदर सबसे पहले एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? चार वर्षों बाद। सन 2016 में ओलंपिक्स खेल कहाँ हुए थे? रियो डे जेनेरियो के अंदर उनके जो है ये हुए थे ओलंपिक खेल। अभी आगे 2020 में होंगे। चलिए, ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ कि 2020 के ओलंपिक कहाँ पर होंगे। बहुत ही आसान सा आंसर इसका, बताइए कहाँ पर है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको बता दूंगा। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। Haryana की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? तो मुर्रा नस्ल जो कि Haryana की भैंस है बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? गुड़गांव के अंदर प्रसिद्ध शीतला माता का मंदिर स्थित है। विशाल Haryana पार्टी किसने बनाई, बनाई थी? राव वीरेंद्र सिंह ने विशाल Haryana पार्टी बनाई थी उन्होंने। तो ये आपको जो है हंड्रेड क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं, जो है नेक्स्ट हंड्रेड आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। और कोई भी डाउट हो करिए तो नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इसके अलावा फ्रेंड्स जो है एच एस एस सी की जो अभी शुरू हो चुका है crash course, उसकी वीडियो भी आपको मिल रही है तो वो भी जरूर देखा कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी चीज़ें चेक कर लीजिए, वेबसाइट विजिट कर लीजिए, वहाँ पर आपको जो है सभी चीज़ों की PDF मिल जाती है। वहाँ पर आपको अलग-अलग नई-नई बुक्स भी आप जो है फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये हमारी वेबसाइट है, नीचे लिंक दिया गया है, डाउनलोड कर सकते हैं study master official dot com, या फिर गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगी। Thank you friends, take care, bye bye, God bless you all, आपका दिन शुभ हो।
Hello friends, welcome to study master. मैं हूं आपका फ्रेंड जीएस राय। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर आज हम नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन करेंगे। इससे पहले हमारे 300 क्वेश्चन हो चुके हैं, जिन्होंने लास्ट तीन पार्ट नहीं देखे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहां से जाके आप लोग वो चेक कर सकते हैं। इसके अंदर हम नेक्स्ट हंड्रेड जीके के क्वेश्चन करेंगे और अगर आपको टाइम सही रहा, मतलब जल्दी हो गए क्वेश्चन, तो आपको इसके अंदर वन फिफ्टी क्वेश्चन करवा दिए जाएंगे। फ्रेंड्स, ये वो क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Haryana का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? तो Haryana का क्षेत्रफल चौवालीस हजार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर है। ये वीडियो स्पेशल Haryana से रिलेटेड नहीं है कि इसमें सिर्फ Haryana के क्वेश्चन करवाए जाएंगे, लेकिन कुछ एक पार्ट इसमें Haryana के क्वेश्चंस भी हैं, तो देख लीजिएगा। Haryana के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? पंडित भगवत दयाल शर्मा। नेक्स्ट, किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? तो चाइना की स्थल सीमा जो सर्वाधिक देशों के साथ लगती है, आप मैप देख सकते हैं। बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? कि अगर तेजी से गिरावट आ जाती है बैरोमीटर की रीडिंग में तो उसका क्या मतलब है? तो उसका मतलब है कि तूफान आने वाला है। तो ऐसा आपको जो है पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, तो आप जरूर याद रखिए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? भारतीय मरुस्थल का नाम क्या है? थार। काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम के अंदर आया हुआ, तो वो आसाम में है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी अपनी दूरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व की तरफ। तो देखिए वेस्ट टू ईस्ट, ये ध्यान रखिए, पृथ्वी अपनी दूरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो उज्जैन जो है सिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक है? तो चांदी जो है, जिसको कि सिल्वर बोलते हैं, सिल्वर बिजली की सबसे अधिक सुचालक है। गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तो मीथेन जो है गोबर गैस में मुख्य रूप से पाया जाता है। तो मीथेन का जो है फॉर्मूला जरूर लिखिए, केमिकल फॉर्मूला क्या है मीथेन का, कई बार वो भी पूछ जाता है एग्जाम में, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर लिखें, कमेंट जरूर कीजिए। और अगर आपको फ्रेंड्स हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर दिया कीजिए। और अगर आप ऐसी नई नई वीडियोज़ की अपडेट्स चाहते हैं हमसे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और कोई भी चेंज चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके हमें बता दिया कीजिए, वो हम आपके लिए चेंजेस भी कर देंगे। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर क्वेश्चन, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये किसके द्वारा कहा गया है? ये लोकमान्य तिलक जी के द्वारा ये कहा गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो वो छह वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। और हर साल जो है, हर मतलब हर साल जो है कुछ मेंबर, जिसके वन थर्ड मेंबर जो है रिटायर, उनको जो है दोबारा से चुने जाते हैं। तो छह साल, ये छह वर्ष की अवधि याद रखिए। हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है? देवनागरी। चलिए ये बताइए पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? मैंने आपको सेकंड वीडियो के अंदर बताया था पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है। हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है? तो इसको दुग्ध मेखला या मिल्की वे भी कहा जाता है।
हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? उदंत मार्तंड। तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई थी? तो ये तुलसीदास कृत रामचरितमानस अवधि बोली में लिखी गई थी तो ये आपको याद रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये वही क्वेश्चन है जो बार बार आपके एग्जाम्स में आपको मिलेंगे। कई बार आपको ये क्वेश्चन एसएससी में डायरेक्ट मिलेंगे, कई बार आपको अपने स्टेट PCS में मिलेंगे। तो ये क्वेश्चन वो हैं जो आपको डायरेक्ट एग्जाम्स के अंदर मिलेंगे, तो इन क्वेश्चन की प्रैक्टिस जरूर कीजिए। Haryana के राज्य कवि कौन कहलाते हैं? उदय भानु हंस को Haryana का राज्य कवि कहा जाता है। 118 आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहां से हुई थी? तो सबसे पहले जो है एथेंस यूनान में अठारह सौ छियानवे में आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत हुई थी, तो ये आपको याद रखना है। भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? तो ऐसा कौन सा खेल है, याद रखिए ये भी आप, भारत ने हॉकी में सबसे ज्यादा बार स्वर्ण पदक जीता है। भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहां और कब जीता था? तो लास्ट जो है 1980 में मॉस्को में जीता था, उसके बाद आज तक भारत ने कभी हॉकी में गोल्ड मेडल नहीं जीता है। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद होता है? तो चार वर्षों के बाद होता है। लास्ट 2016 के अंदर हुआ था, अभी जो है 2020 में होगा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लुवास स्विट्जरलैंड में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है। तो ऐसे क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम के अंदर मिलेंगे, वन लाइनर क्वेश्चन है तो याद आपको रखने पड़ेंगे। सन 2012 में ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? तो लंदन के अंदर हुए थे। चलिए अब ये बताइए 2020 के ओलंपिक खेल कहाँ पर होंगे, ये आप बताइए नीचे कमेंट करके। ओलंपिक ध्वज में कितने गोले होते हैं? तो उसमें पांच गोले होते हैं, तीन ऊपर को और दो नीचे। ये पांच जो अलग अलग कॉन्टिनेंट को दर्शाते हैं। बताइए पांच गोले कौन कौन से कॉन्टिनेंट्स को दर्शाते हैं। या फिर इसके बारे में जाके थोड़ा सा पढ़ लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से ना आके यहाँ से भी आ सकता है कि ग्रीन गोला किस कॉन्टिनेंट को दर्शाता है, ब्लैक गोला किस कॉन्टिनेंट को दर्शाता है, या येलो या रेड। तो ये सभी जो कलर्स ये अलग अलग जो है कॉन्टिनेंट को दर्शा रहे हैं वहां पर। एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन है? तो माइकल फेल्प्स जो है सर्वाधिक पदक जीतने वाला खिलाड़ी है। सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ पर होंगे? तो टोक्यो जापान के अंदर होंगे, मैंने आपसे पूछा था, तो ये लीजिए आंसर इसका ये आपको मिल गया। सन 2012 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाला साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? तो उनका संबंध बैडमिंटन से है और ये Haryana से है, ये भी आपको याद रखना है। साइना नेहवाल Haryana से है और Haryana वासियों के लिए याद रखना है कि ये हिसार से है, क्योंकि ये तो पता है कि Haryana से है। वो क्वेश्चन आगे आ सकता है कि Haryana में कहाँ से है, तो हिसार से है। भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष भाग लिया था? तो सन 1900 में भारत ने सबसे पहले ओलंपिक खेलों में भाग लिया था। ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो कर्णम मल्लेश्वरी जो है ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी थी। फ्रेंड्स, जिस टाइम लगे आपको कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उस टाइम आप इसको शेयर कर दीजिए ताकि किसी दूसरे का फायदा हो जाए। और इसके पीछे वाले पार्ट्स जरूर देख लीजिए, क्योंकि वो भी इतने ही इंपॉर्टेंट है जितना कि ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बैक टू द वेदास, वेदों की तरफ लौटो नारा किसने दिया था? महर्षि दयानंद जी ने।
प्रसिद्ध झंडा गीत, झंडा ऊँचा रहे हमारा की रचना किसने की थी? श्यामलाल गुप्त पार्षद जी ने इसकी रचना की थी। ये क्वेश्चन एग्ज़ाम के अंदर पूछा गया है। मैं आपको वही क्वेश्चन करवा रहा हूँ जो बार बार एग्ज़ाम्स में आते हैं। पशुओं में मिल्क फीवर बीमारी किसकी कमी के कारण होती है? मिल्क फीवर, ये कैल्शियम की कमी के कारण होती है, ध्यान रखिए। मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फ़िल्टर किया जाता है? तो यूरिया को रक्त से फ़िल्टर कौन करता है? किडनीज, जिसको कि गुर्दे बोलते हैं। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? तो प्रोफेसर अमर्त्य सेन को जो है 1998 के अंदर अर्थशास्त्र के अंदर भारत नोबेल पुरस्कार दिया गया है। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां किस वाद्य यंत्र के वादन में विख्यात रहते हैं? तो वो शहनाई के जो है सबसे जो उनका नाम जो है शहनाई के साथ जोड़ा जाता है, ध्यान रखिए, वो शहनाई के वादक थे। भारत के अंतरिम गवर्नर जनरल कौन थे? अंतरिम गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालाचारी, ध्यान रखिए यहाँ पर। भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया था? तो रशिया के हेल्प से जो भिलाई इस्पात संयंत्र लगाया गया था। उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है? तो उसका नाम है हिमाद्री। ये याद रखिए नॉर्थ पोल पे फ्रेंड्स, याद रखिए नॉर्थ पोल पे भारत का जो है रिसर्च सेंटर है उसका क्या नाम है? हिमाद्री। विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? जापान की थी वो जुनको तबाई। अगर ये जुनको ये तबाई ना होता तो जुनको बाई बन जाता जो कि Haryana से हो जाता है, लेकिन जुनको तबाई ये जापान से है। पीलिया किस अंग का रोग है? तो पीलिया जो है लीवर या यकृत का रोग है। तो पीलिया में क्या चीज फेलियर होता है? लीवर फेलियर हो जाता है। द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? जो फ्लूइड का प्रेशर होता है वो सभी डायरेक्शन में इक्वल होता है, तो ये किसका जो है, ये कौन सा लॉ है? तो ये पास्कल का नियम या पास्कल लॉ है, तो ये आपको याद रखना है, this is Pascal law. Chlorophyll का खनिज घटक क्या है? तो क्लोरोफिल के अंदर कौन सा खनिज घटक होता है? उसके अंदर मैग्नीशियम होता है। एलपीजी गैस में क्या होता है? तो एलपीजी गैस में ब्यूटेन होती है, ये भी याद रखिए आप। अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था, तो सर्वप्रथम अशोक के जो अभिलेख थे वो किसने पढ़े थे? जेम्स प्रिंसेप ने। ये एक क्वेश्चन भी आया हुआ एग्जाम के अंदर, जेम्स प्रिंसेप। किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? उपगुप्त के जो प्रभाव में आकर उन्होंने जो बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। और कुछ बच्चों का क्या मानना है अभी यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, वो कहते हैं कि सर ये क्वेश्चन नहीं आते एग्जाम में, लेकिन फ्रेंड्स आप मेरी बात मानिए, ये क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं। जैसे कि मान लीजिए किसी एग्जाम में पचास क्वेश्चन आए, तो पचास में से आपको ज़्यादा नहीं मैं कहता फ्रेंड्स, तीस से पैंतीस क्वेश्चन इसी वीडियो में से आपको मिल जाएंगे। जो मैं सीरीज आपको वन थाउजेंड क्वेश्चन की करवा रहा हूँ इसी में से मिल जाएंगे। पंद्रह क्वेश्चन जो आपके करंट अफेयर से रहेंगे या इधर उधर से आपके स्टेट में से पूछे जाएंगे, तो ये आपको अलग से करने पड़ेंगे, लेकिन तीस से पैंतीस क्वेश्चन, क्योंकि फ्रेंड्स हिस्ट्री कभी चेंज नहीं होती, हिस्ट्री के वही गिने चुने क्वेश्चन हैं वही आपसे पूछे जाएंगे। मैं हिस्ट्री में आपको जो ईजी क्वेश्चन भी करवा रहा हूँ, मॉडरेट और टफ क्वेश्चन, सभी तरह क्वेश्चन आपको मैं करवा रहा हूँ।
ऐसा ही geography और ऐसा ही इकोनॉमी और पॉलिटी के अंदर आपको सभी तरह क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं तो फिर क्वेश्चन बाहर से कैसे आ जाएगा? साइंस के क्वेश्चन भी आपको इक्वली इंपॉर्टेंट है, वो भी मैं आपको करवा रहा हूँ। तो <clears throat> अगर ये आप ध्यान से सुन लेते हो और सुनने के साथ साथ सुनना ज़रूरी नहीं है, सुनने के साथ साथ आपको याद भी रखना पड़ेगा। याद भी अगर आप रख लेते हो तो आपको ये आपकी जॉब लगने से आपको कोई रोक नहीं पाएगा। तो ध्यान रखिए, Revision ज़रूर करते रहा कीजिए और किसी का Revision में शेड्यूल नहीं बन रहा तो नीचे कमेंट करके बता दीजिए, उसको शेड्यूल के लिए अलग से कुछ आइडिया दे दिया जाएगा या कोई हिंट बता दिया जाएगा। कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था? तो बताइए कौन सा था? अकबर। और इन्होंने अपना जो है दीन इलाही पंथ की स्थापना भी की थी, इन्होंने अपना धर्म चलाया था और ये अशिक्षित था। लेकिन इसका क्या कहना था कि मैं अशिक्षित हूँ। इसने क्या कहा था? अपनी लाइब्रेरी बना रखी थी और अपने पास जो पढ़ने वाले लोगों को रखा था वो बुक्स को पढ़ पढ़ के अकबर को उसका जो है जीस्ट, बुक की जो पूरी चीज होती है, जीस्ट मतलब बुक का जो सार होता है वो समझाते थे। इस तरह से ये बहुत ज्यादा शिक्षित था लेकिन ये पढ़ा लिखा नहीं था। अमृतसर शहर की स्थापना किसने की थी? गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना की है, तो ये आप याद रखिए। गोल्डन टेम्पल यहीं पर है अमृतसर में। गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? लाला हरदयाल गदर पार्टी का संस्थापक था। सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की थी? गुरु अंगद देव जी ने लंगर प्रथा की शुरुआत की थी। लेकिन अगर आ जाए कि सच्चा सौदा किसने किया था, सिख इतिहास में सच्चा सौदा किसने किया था, तो वो गुरु नानक देव जी ने किया था। भूखे साधुओं को उन्होंने लंगर छकाया था, मतलब उनको लंगर खिलाया था, तो गुरु नानक देव जी ने सच्चा सौदा किया था। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है। किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी जो दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित कर दी थी, मोहम्मद बिन तुगलक। प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी, पांच साल के लिए बनाई गई थी, याद रखिए यहाँ पर। चीनी यात्री हनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो जो चीन का यात्री था ह्वेनसांग, उसने नालंदा यूनिवर्सिटी में अध्ययन किया था। कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? जो ओ ब्लड ग्रुप होता है ये सभी को खून दे सकता है, इसके लिए इसको यूनिवर्सल डोनर भी कहा जाता है। सर्वदाता, रक्त समूह सर्वदाता। मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं? तो मनुष्य के शरीर में दो सौ छह हड्डियां होती हैं कुल। सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन डी जो है सूर्य के प्रकाश से प्राप्त होता है, इसलिए आपको थोड़ा टाइम दस से पंद्रह मिनट धूप में बिताने चाहिए डेली, ताकि आपकी हड्डियों, हड्डियों को प्रॉपर विटामिन मिलता रहे। मादा एनफ्लीज मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? मलेरिया। टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने। और फोन उठाने पे हेलो क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनकी गर्लफ्रेंड का नाम था हेलो। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल की गर्लफ्रेंड का नाम था हेलो, तो याद रखिए। प्रकाश की गति कितनी होती है? तो इसकी है तीस तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड।
पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया था? कोपरनिकस ने, कि पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है और लोगों ने उसको पागल घोषित किया था कि ये तो पागल है, कुछ भी बोल रहा है। प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? खगोलीय दूरी से। तो प्रकाश पर्व जो है, खगोलीय दूरी है जो उनको मापने के लिए प्रकाश वर्ष का संबंध है। स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, अमृतसर में। अब चार मीनार कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में। कुतुब मीनार कहाँ पर है? दिल्ली में। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पर है? मुंबई में। और इंडिया गेट पूछा जाए तो वो नई दिल्ली में। ताजमहल कहाँ स्थित है? आगरा के अंदर। आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? सिंगापुर में। आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में की गई थी। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? पांच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। तो ये फ्रेंड्स आपके लिए नए क्वेश्चन भी करवाए जा रहे हैं और सबसे बड़ी चीज़ है कि आपकी Revision हो रही है, वो भी क्विक Revision, जल्दी से जल्दी, मतलब सारे क्वेश्चन आपको एक साथ पढ़ने को मिल रहे हैं। खेल दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस अगस्त को खेल दिवस मनाया जाता है। किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? मेजर ध्यानचंद को के जन्म दिवस को, इसको हॉकी का जादूगर भी कहते हैं मेजर ध्यानचंद को। तो इनके जन्म दिवस पर खेल दिवस मनाया जाता है उनतीस अगस्त को। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पांच जून को। करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी जी ने। चलिए ये बताइए महात्मा गांधी जी का पूरा नाम क्या था? जय हिंद का नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी ने। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती जी ने। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? भगत सिंह ने। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये नारा किसने दिया था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने। आराम हराम है का नारा किसने दिया? जवाहरलाल नेहरू ने। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री जी ने। मारो फिरंगी को का नारा किसने दिया था? मंगल पांडे ने। तो ये आपको याद रखने नारे, क्योंकि ये एग्जाम में कभी ना कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। और जब अभी किसी के माइंड में आ रहा है कि सर कभी ना कभी पूछेंगे तो क्या फर्क पड़ता है, शायद हमारे एग्जाम में ना पूछें, लेकिन सोचिए फ्रेंड्स, अगर दो स्टूडेंट हैं वो एग्जाम दे रहे हैं, दोनों को प्रॉपर बराबर नॉलेज है, लेकिन एक क्वेश्चन ये आ गया कि मारो फिरंगी को का नारा किसने दिया, आपने पढ़ा है दूसरे ने नहीं पढ़ा, तो आप उसको टिक करोगे तो आप उससे दो नंबर आराम से आगे निकल जाओगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आपको पता ही है कि पॉइंट फाइव पर भी आजकल दो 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 से लेके पाँच से दस हजार स्टूडेंट यहाँ पर मिलते हैं आपको पॉइंट फाइव के गैप पर, तो दो नंबर तो बहुत बड़ी चीज़ होगी मेरे भाई। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू एक कातिल में है का नारा किसने दिया था? तो ये नारा राम प्रसाद बिस्मिल जी ने दिया था। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, याद रखिए आप। सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का था? राजा राम मोहन राय जी ने सबसे ज्यादा जो है प्रयास किए थे सती प्रथा के अंत में।
रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। महात्मा गांधी का जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जी की जयंती मनाई जाती है। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या था? अभी मैंने आपसे पूछा था, देख लीजिए आगे आंसर, मोहनदास करमचंद गांधी। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। और राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी थी? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। और राष्ट्रपिता की उपाधि नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने दी थी। तो ये आपको याद रखने हैं। My experimental with truth, my experiments with truth के लेखक कौन है? महात्मा गांधी। ये बुक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप कहीं भी नोट डाउन करके अपनी आंखों के सामने रख लीजिए, एग्जाम में आपको जरूर मिलेगी। और डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी थी बताइए? मैंने बहुत बार आपको बताया डिस्कवरी ऑफ इंडिया बुक किसने लिखी थी, नीचे कमेंट कीजिए। जितना ज़्यादा कमेंट करेंगे, जितनी ज़्यादा चीज़ें आपको पता है आप उनको रिकॉल करने की कोशिश करेंगे, उतनी ही ज़्यादा चीज़ें याद रहेंगी। अदरवाइज पढ़ते जाओ, भूलते जाओ, फिर तो बस यही है कि आगे आगे बढ़ते जाइए, पीछे वाला छोड़ते जाइए। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत रत्न। फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। इन्होंने सबसे पहली फिल्म बनाई थी, इसलिए इनको जो है ये पुरस्कार इनके नाम पर रखा गया, दादा साहेब फाल्के। भारत का सर्वोच्च वीरता पदक का नाम बताएं? परमवीर चक्र। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? कालिदास को। कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन थे? यूरी गागरिन, रूस। ये रूस थे, रूस के थे। और अंतरिक्ष में उतरने वाले कौन थे? वो राकेश शर्मा थे। चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? नील आर्मस्ट्रॉन्ग। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले प्रथम भारतीय कौन है? राकेश शर्मा, याद रखिए यहाँ पर। प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है? इसे कब छोड़ा गया? तो आर्यभट्ट को 1975 में छोड़ा गया था, याद रखिए। संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो बान की मून, जो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो है सचिव थे, लेकिन अभी ये चेंज हो चुके हैं, अभी बान की मून नहीं है, तो ये आपको याद रखना है। तो अभी लेटेस्ट कौन है नीचे कमेंट करके आप लोग हमें बताइए कि लेटेस्ट कौन है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अभी जो इनके सेक्रेटरी जनरल है, याद रखिए बान की मून पहले थे, अभी इनके जो है एंटोनियो गुटेरस, नाम लिखवा देता हूं मैं आपको, एंटोनियो गुटेरस, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? 8 मार्च को। 8 मई को क्या मनाया जाता है ये बताइए फ्रेंड्स, मैंने आपको कल भी बताया था 8 मई को क्या मनाया जाता है। 8 मार्च और मई इकट्ठा इकट्ठा याद रखेंगे तो आपको याद रह जाएगा। और फ्रेंड्स अभी।